हरियाणा में रोहतक लोकसभा से जेजेपी के उम्मीदवार रविंद्र सांगवान अपने गांव खरकड़ा में दंडवत पहुंचे। जेजेपी के उम्मीदवार घोषित होने के बाद वह पहली बार गांव पहुंचे थे, इसलिए उन्होंने गांव की सीमा से दंडवत चलना शुरू किया और करीब एक किलोमीटर तक पेट के बल चले। इसके बाद गांव के बाबा श्वेतनाथ मंदिर में माथा टेका। गांव खरकड़ा निवासी रविंद्र सांगवान करीब अठारह साल से राजनीति में सक्रिय हैं। अब उन्हें टिकट मिली है। सांगवान ने कहा कि उनके मन में आस्था थी, इसलिए वह पेट के बल चलकर मंदिर में पहुंचे। बाबा श्वेतनाथ मंदिर की गाँव में काफी मान्यता है। रविंद्र सांगवान ने कहा कि महम चौबीस से केवल चौधरी देवीलाल परिवार ने ही लोकसभा का उम्मीदवार घोषित किया है। यह दूसरा मौका है कि जब महम चौबीस का उम्मीदवार रोहतक लोकसभा से चुनाव लड़ेगा। इससे पहले कांग्रेस या बीजेपी किसी भी पार्टी ने महम चौबीस से लोकसभा रोहतक का उम्मीदवार घोषित नहीं किया। रविंद्र सांगवान ने बताया कि उन्होंने दो हज़ार छह में सक्रिय राजनीति में प्रवेश किया और इनेलो से शुरुआत की। इसके बाद डॉक्टर अजय सिंह चौटाला ने उन्हें साल दो हज़ार नौ में इनेलो के कालानौर से युवा हल्का अध्यक्ष का पद सौंपा। वहीं दो साल बाद दो हज़ार बारह में युवा प्रदेश महासचिव बनाया गया। फिर साल दो हज़ार पंद्रह में युवा जिला अध्यक्ष का पद सौंपा गया। वहीं साल दो हज़ार अठारह में इनेलो के युवा प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए। डॉक्टर अजय चौटाला ने जेजेपी का गठन किया, तब रविंद्र सांगवान को युवा प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया। तब से अब तक वह जेजेपी के युवा प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं। रविंद्र सांगवान के पिता ट्रक ड्राइवर हैं। बता दें कि गांव खरकड़ा स्थित बाबा श्वेतनाथ मंदिर की मान्यता काफी है। गांव में जब भी कोई शुभ काम होता है या किसी के घर में खुशी आती है तो लोग इस मंदिर में माथा टेकने जरूर आते हैं। लोगों में मंदिर को लेकर काफी आस्था है, लेकिन ग्रामीणों के अनुसार हर शुभ काम की शुरुआत गांव के बाबा श्वेतनाथ मंदिर से ही की जाती है। N one live की खास खबर।